हेलो एवरीवन, दोस्तों, सीनियर सिटीजन के ट्रेन टिकट में छूट के विषय में रेलवे की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट आई है। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों, रेल मंत्रालय ने 20 मार्च 2020 को COVID-19 महामारी के कारण पूरे देश में तालाबंदी की घोषणा के बाद सीनियर सिटीजन को ट्रेन किराए में मिलने वाली छूट वापस ले ली थी। पहले रेलवे महिला यात्रियों को ट्रेन किराए में 50 प्रतिशत की छूट, पुरुष और ट्रांसजेंडर वरिष्ठ नागरिकों को 40 प्रतिशत की छूट देता था। इस छूट को हटाने के बाद वरिष्ठ नागरिक अन्य यात्रियों के समान ही किराया दे रहे हैं। रेलवे के नियमों के मुताबिक 60 साल और उससे अधिक उम्र के पुरुष और ट्रांसजेंडर और अट्ठावन साल और उससे अधिक उम्र की महिलाएं वरिष्ठ नागरिक मानी जाती हैं। COVID-19 की महामारी के समाप्ति के बाद वरिष्ठ नागरिकों के लिए ट्रेन किराया रियायतों की बहाली से संबंधित प्रश्न संसद के दोनों सदनों सहित कई मंचों पर उठाए गए हैं, लेकिन अभी तक रेलवे ने छूट बहाल नहीं किया है। हालांकि रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कोई सीधा जवाब न देकर कहा था कि भारतीय रेलवे हर रेल यात्री को ट्रेन किराए में पचपन फीसदी छूट देता है। यदि किसी गंतव्य के लिए ट्रेन टिकट की कीमत सौ रुपये है तो रेलवे यात्रियों से केवल पैंतालीस रुपये लेता है। इस तरह यात्रा पर पचपन रुपये की छूट दी जाती है। सूचना के अधिकार अधिनियम यानी कि RTI के तहत पूछताछ से पता चला है कि ट्रेन किराए में वरिष्ठ नागरिकों को मिलने वाली रियायतें वापस लेने के बाद भारतीय रेलवे ने वरिष्ठ नागरिकों से 5,800 करोड़ रुपये से अधिक का अतिरिक्त राजस्व अर्जित किया है। तो दोस्तों, अब तो आप लोग समझ ही गए होंगे कि रेलवे सीनियर सिटीजन से मिलने वाले इतने बड़े राजस्व के कारण ही छूट बहाल नहीं कर रहा है। मेरा विचार है कि रेलवे को सीनियर सिटीजन को पुरानी छूट बहाल कर देना चाहिए। आप लोग कमेंट करके अपनी राय अवश्य दें। तो ये थी महत्वपूर्ण जानकारी। दोस्तों, ऐसी ही जानकारी के लिए Kuch To Mila चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।